फोर्थ पार्ट है five upon x minus one plus one upon y minus two equal to two and second equation है six upon x minus one minus three upon y minus two equal to one. तो मुझे क्या दिख रहा है, मुझे दिख रहा है अपॉन में। तो जो भी चीज़ अभी तक हम अपॉन में देख रहे थे उसको क्या कर रहे थे, एज्यूम कर ले रहे थे, उसकी वैल्यू एक मान ले रहे थे। तो यहाँ पे क्या है, one upon x minus one, यहाँ पे भी one upon x minus one है, यहाँ पे one upon y minus two, यहाँ पे भी one upon y minus two. तो इन दोनों वैल्यू को क्या कर लूंगा मैं, एज्यूम कर लूंगा। तो ये हो जाएगा टेकिंग, ताकि ये क्या बन जाए, लीनियर इक्वेशन बन जाए। टेकिंग किसको, one upon x minus one. ये कैसे रहा होगा, इसको अगर अंडरस्टैंड करना है, ये कुछ ऐसा होगा, five multiply by one upon x minus one, ऐसे रहा होगा ना, क्योंकि फाइव वन जा फाइव अपॉन में एक्स माइनस वन, तब ये बना होगा five upon x minus one. तो मैं क्या कर रहा हूँ, इस टर्म को क्या मान लूंगा, u, और one upon y minus two को क्या मान लूंगा, v। ठीक है, अगर मैं ऐसे मान लूंगा तो ये क्या बन जाएगा, फाइव, देखिए यहाँ पे जैसे फाइव है इंटू, मैंने बताया ना इसके अंदर कैसे छिपे रहा होगा, ये ऐसा कुछ रहा होगा। ठीक है, तो मैंने इसको मान लिया u, तो ये बन जाएगा फाइव इंटू you यानी फाइव you, ऐसे ये बन जाएगा सीधे सीधे, यहाँ तो कुछ है भी नहीं, तो सीधे सीधे ये तो v बन जाएगा, लेकिन यहाँ पे बनेगा सिक्स you, यहाँ पे थ्री we. तो मेरी जो नई इक्वेशन फॉर्म होगी वो होगी five u plus v equal to two, six u minus three v equal to one. इसको मैं कह लेता हूँ इक्वेशन वन और इसको equation two, equation one equation two. अब मुझे क्या दिख रहा है, इक्वेशन वन को अगर मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं तो थ्री से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये बन जाएगा थ्री we, और भी चीजें चेंज होंगी लेकिन ये बनेगा थ्री we और यहाँ पे माइनस थ्री we है, दोनों को ऐड कर दूंगा तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा। तो एलिमिनेशन मेथड का इस्तेमाल किया जा सकता है कब, जब मुझे पहले इक्वेशन को किससे मल्टीप्लाई करना होगा, थ्री से। मल्टीप्लाइंग इक्वेशन वन बाई थ्री। क्यों कर रहा हूं मल्टीप्लाई, क्योंकि मैंने देखा v और पहले वाले इक्वेशन में और सेकंड वाले इक्वेशन में साइन का अंतर है। अगर मैं किसी तरह इन दोनों को सेम कर दूं, इनके कोएफिशिएंट को, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा। कैसे होगा, ये ऑलरेडी थ्री है, यहाँ पे तो वन है, ये तो बहुत बढ़िया है। वन को किस में कन्वर्ट किया जा सकता है, किसी भी नंबर पे। तो मैं वन को मल्टीप्लाई करूंगा थ्री से तो ये बन जाएगा थ्री we, ये minus three v cancel out हो जाएगा। तो मल्टीप्लाइंग इक्वेशन वन बाई थ्री, तो थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा ये बन जाएगा थ्री फाइव जा फिफ्टीन यू और ये बन जाएगा थ्री वी और ये बन जाएगा थ्री टू जा सिक्स। इसको मैंने कुछ भी नहीं किया है तो इसको एज it रहने देते हैं, six u minus three v equal to one. मैं क्या कर रहा हूँ, इनको ऐड कर रहा हूँ क्योंकि साइन का डिफरेंस है। अगर साइन में डिफरेंस होता है, अलग अलग साइन होते हैं तो हम उसको ऐड करते हैं। अगर साइन सेम होते हैं तो हम क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो मैंने क्या कर दिया, इनको ऐड कर दिया, ये प्लस हो गया, ये साइन चेंज नहीं होगा और ये प्लस हो गया। तो fifteen u plus six u बन जाएगा ट्वेंटी वन यू और ये टर्म क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट, इक्वल की जगह इक्वल, सिक्स और वन सेवन, तो u equal to हो जाएगा मेरा सेवन अपॉन ट्वेंटी वन। इसको सॉल्व करके रिजल्ट आ जाएगा सीधे सीधे मेरा u equal to one upon three. इसे ब्रैकेट में रख देते हैं। अब क्योंकि मेरे पास u की वैल्यू आ गई है, अब मैं इस u की वैल्यू को पुट करके v की वैल्यू फाइंड करूंगा। तो u की वैल्यू मुझे मिल गई है, क्योंकि ये एलिमिनेशन मेथड है तो हम इस u की वैल्यू को किसी भी इक्वेशन पे प्लेस कर सकते हैं। Putting value of u in equation, किस इक्वेशन में प्लेस कर रहा हूं मैं, फर्स्ट पे। तो अब फर्स्ट इक्वेशन क्या बन जाएगी, फाइव की जगह फाइव, u की जगह क्या रखना है मैंने, वन अपॉन थ्री, प्लस की जगह प्लस, v तो मैं फाइंड कर रहा हूं, v की जगह v, to की जगह टू, तो ये बन जाएगा five upon three, five upon three plus की जगह प्लस, v की जगह v, to की जगह टू। इसको दो तरीके से किया जा सकता है, या तो मैं यहाँ पे एलसीएम लूँ या फिर मैं इसको ऐसे एज्यूम करूँ। देखिए v के साथ क्या जो ऐड हो रहा है फाइव अपॉन थ्री, ये, ये जो टर्म है ये ऐड हो रहा है, तो अगर मैं इसको दूसरी तरफ भेजूंगा पूरे टर्म को तो दूसरी तरफ जाके ये क्या हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। तो मैं क्या ऐसा लिख सकता हूँ, v equal to two, v अपनी जगह पे, टू अपनी जगह पे, ये जो टर्म है ये एडिशन पे था तो इधर जाके सब्ट्रैक्ट हो गया। अब मैं यहाँ पे एलसीएम लेके आंसर फाइंड कर सकता हूँ। तो v equal to हो जाएगा मेरा थ्री टू जा सिक्स, माइनस की जगह माइनस, फाइव की जगह फाइव, थ्री की जगह थ्री, तो v equal to हो जाएगा मेरा सिक्स में से फाइव माइनस किया वन अपॉन थ्री। तो v भी आ गया मेरा और u भी आ गया, लेकिन फाइंड करनी थी वैल्यू x और y की। तो हमने v भी कुछ माना हुआ है और u भी कुछ माना हुआ है, तो उन दोनों वैल्यू को रखेंगे तो हमें x और y की वैल्यू मिल जाएगी।
सिंस u किसके बदले लिखा है, one upon x minus one equal to क्या है, u, ऐसा ही है। तो one upon x minus one u के बदले मैं क्या लिख सकता हूं, वन अपॉन थ्री। अब थ्री को भेज दीजिए इधर, x माइनस वन को भेज दीजिए इधर, तो ये हो जाएगा कुछ ऐसा। इधर भेज दीजिए थ्री इक्वल टू ये x माइनस वन पूरा टर्म डिवाइड में है तो उधर जाके क्या हो गया, वन के साथ मल्टीप्लाई में, वन के साथ कुछ भी मल्टीप्लाई होगा वही टर्म रहेगा। तो ये आ गया कुछ ऐसा। अब x के साथ जो माइनस वन है उसको इधर भेज दूंगा और इसको सीधे तरीके से लिख दूंगा, माइनस वन है इधर आगे प्लस वन हो जाएगा, तो थ्री प्लस वन फोर, यानी x इक्वल टू हो गया फोर, जिसको मैं ऐसे लिख रहा हूँ x इक्वल टू फोर। तो x की वैल्यू मिल गई मुझे। अब मुझे किसकी वैल्यू ढूंढनी है, y की। X की वैल्यू आई मेरी फोर, y कैसे आएगा, y भी ऐसे आएगा। देखिए one upon one upon y minus two किसके इक्वल था, v के, और v की वैल्यू कितनी आई है, वन अपॉन थ्री। तो यहां से क्या लिख दूंगा, one upon y minus two किसके इक्वल है, v की वैल्यू है वन अपॉन थ्री। यहाँ पे मैंने क्या किया था, मैंने यहाँ पे इस टर्म को भेजा था इधर और इसको भेजा था इधर। दूसरा अप्रोच क्या हो सकती है, दूसरी अप्रोच ये हो सकती है, इस, इस वाले फ्रैक्शन को अगर मैं पलट दूं, इसको भी पलटना पड़ेगा, तो पलट दूंगा तो ये पहुंच जाएगा y माइनस टू और पलट के ये बन जाएगा थ्री। दोनों को पलट दिया, या तो इधर से इधर भेजिए या इधर से इधर भेजिए या दोनों को पलट दीजिए। इसको पलटा, इसको अगर मैं थ्री लिख दूंगा तो इसे भी पलटना पड़ेगा, तो y minus two equal to आ गया थ्री, तो y इक्वल टू मेरा बना माइनस टू उधर जाके बन गया plus two, three plus two बन गया फाइव। तो y की वैल्यू मेरे पास आई फाइव। तो मेरे पास दोनों वैल्यू आ गई हैं, x की वैल्यू है फोर, y की वैल्यू है फाइव। उम्मीद करता हूं आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। Thank you and have a nice day.